गुट मारिग दियर स्टूरेंट्स वाले जो वीडियो थी उसमें भी अप्षे से पढ़ा था किए सिंपलेस्ट फॉर्म कौन सी होती है simplest form आपकी मैं फिर से बता देती हूँ वो form है जिसमें आपका जो numerator है और जो denominator है उनमें common कुछ भी नहीं होगा means वो co-prime होगे आप उनको किसी भी एक number आप उनके जब भी factor बनाओगे तो उनमें कोई भी common factor नहीं होना चाहिए अगर कोई common factor है तो आप उसको हटा दीजिए और जब वो दोनों co-prime हो जाएंगे तो आपका वो answer कैसे होगा simplest form में so let's start now first part is minus 8 by 6 अब आपको दिख रहा है कि जो numerator है उसमें भी आपका 2 से divide हो रहा है और denominator भी 2 से divide हो रहा है वैसे तो आप इस topic को पहले से बहुत अच्छे से जामते हो क्योंकि आपने fraction को आता है कि fraction को हम कैसे cut करते हैं कैसे simplest form में convert करते हैं now minus 8 by 6 आप क्या गरोगी इसको उपर भी 2 से divide करो नीचे भी आप उपर भी करेंगे numerator में भी और denominator भी तो number क्या रहेगा same सो हम क्या करते हैं इसको भी 2 से divide करते हैं इसको भी 2 से divide करते हैं प्रोसेजर तो आपका यही है बाकी जैसे आप बच्चों की तरह हमेशा ही करते हो आगे भी ऐसे ही करना है सिधा 2, 4, 1, 2, 3, 6 the answer is minus 4 by 3 लेकिन एक्चोल में आपका प्रोसेजर तो यही है same क्या आपने minus 8 को भी 2 से divide क्या आप 2 से divide करोगे minus 8 कॉंसर भी minus 4 numerator में 6 को 2 से divide करोगे 3, so minus 4 by 3 is the simplest form of minus 8 by 6 now next, in next part आप पहले क्या करते हो सबसे पहले आप 2 से देखते हो फिर 3 से, फिर 5 से वैसे ही करते हैं, प्राइम नंबर से तो अब आप इसको दिख रहा है आपको ना यह 2 से divisible है ना ही 3 से divisible है, 25 3 से divisible नहीं है तो हम सिधा 5 पे आते हैं 5 से divide करते हैं, दोनों को which is equal to 25 को 5 से divide करोगे, 5 and 549 अब यह को प्राइम है 5 or 9, इनमें दोनों में कोई भी common factor नहीं है, इनका HCF 1 है, तो यह आपकी simplest form है, इस ratio number की in next part, आप देख सकते हो वैसे 2 से divisible है, 2 के अलावा भी बहुत सारे numbers हैं, जिन से divisible है लेकिन हम smallest number पहले चेक करते हैं minus 4 by 70 आप इसको 2 से divide कीजिए पहले आप direct किसी और number से भी divide कर सकते थे, जिससे भी यह divide हो रहा है यह से आपको दीख रहा है, यह 4 से divisible है तो हम 4 से ही कर लेते हैं direct 4, this is 4 now 44 को 4 से divide करोगे, answer 11 negative sign है, तो negative sign तो present रहेगा अब आपका rational number पहले negative है, तो simplest form में क्या होगा हाँ भी तो negative होगा, क्योंकि यह दोनों क्या हाँ आपके equivalent fraction है तो minus 11 by 4, 1 is 4 and 4 is 32 minus 11 by 18 is simplest form because these are co-prime यह numbers आपके इनमें कोई भी common factor नहीं है, आप minus 8 by इसको आप 2 से divide कर देजिए इसको भी 2 से answer will be minus 4 divided by 5, आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है, यह आपकी simplest form ही है, because इन दोनों में कोई भी common factor नहीं है तो यह simple सा आपका question था, जिसने आपको simplest form में convert करना था, जो आप हमेशा से करते आ रहे हो, okay students so meet in our next video and if you like this video, then give a like to it okay students, thank you, bye bye